So hello guys, class nine के बच्चों, आप लोग मेरे को शायद इतना जानते नहीं हो, आपके सीनियर्स मेरे को जानते हैं, लेकिन आपके लिए भी मैं पोएम बना रहा हूँ, आपके लिए भी मैं स्टोरीज बना रहा हूँ जैसे आपके सीनियर्स लोग के लिए बनाया था। और आज हम पोएम लेकर आए हैं I remember I remember by Thomas Hood. Okay, so अभी आप लोग काफी छोटे हो, क्लास नाइन में हो, और अभी आप लोग का टाइम है मेमोरीज बनाने का, ठीक है। आज मैं आप लोग को वर्ड सिखाता हूँ जिसका मतलब होता है नॉस्टैल्जिक। ओके, इस वर्ड को आप लोग याद कर लो, nostalgia. नॉस्टैल्जिक या nostalgia का मतलब होता है जब हमको पुरानी कोई बातें याद आती हैं, ठीक है। जब आप लोग बड़े हो जाओगे ना, अभी आप लोग क्लास नाइन में हैं, ठीक है, तो आप लोग को क्लास केजी की बात याद आ रही होगी ना, वन की याद आ रही होगी, कैसे मम्मी आपको स्कूल छोड़ने जाती थी, कैसे आप वैन में जाने से पहले रोते थे, है ना। बहुत सारी छोटी छोटी बातें हैं जो आपको याद आती होंगी। लेकिन बिलीव मी, अभी आप लोग सबको ना लग रहा होगा कि आप लोग जल्दी से जल्दी बड़े हो जाएँ ना, आप लोग को मन करता है बड़े हो जाएँ, सीनियर हो जाएँ, डिसीजंस लें, है ना, कौन एग्जाम देगा, एग्जाम एकदम <laughs> बहुत ही बोरिंग चीज है। लेकिन बिलीव मी, एक बार जब आप स्कूल से निकल जाओगे ना, तो आपको ये सब चीज बहुत याद आएँगी, आपको आपका childhood बहुत याद आएगा, आपको अपना बचपना बहुत याद आएगा, और तब आप नॉस्टैल्जिक हो जाओगे। Learn this word, okay, nostalgic या nostalgia, ओके, ये बहुत काम आने वाला है इस पोएम में। तो थॉमस हुड जिन्होंने ये पोएम लिखी थी, तो हम आपको थॉमस हुड के बारे में बताएँ, वो अच्छे पोएट थे, पर उनका लाइफ बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं था, ठीक है। वो अपनी लाइफ में बहुत परेशान रहे एज अ यंगस्टर, उनकी लाइफ में बहुत सारा ट्रॉमा था, बहुत सारा दुख था उनकी लाइफ में, ठीक है। आपको you would be really surprise to know that he died at the age of 45, he died very young, ठीक है। And he tried lot of things in his life, उन्होंने बहुत सारे काम किए अपने लाइफ में, पर किसी भी काम में वो बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हुए। बाद में उन्होंने पोएट्री लिखनी चालू की, पोएट्री में उनको अच्छा सक्सेस मिला, but then he became, he was actually suffering from invalidism. Invalidism का बेसिकली मतलब होता है कि जब आपको ऐसा लगता है कि आप बहुत बीमार हो, ठीक है, आप अपने हेल्थ को लेके बहुत ज्यादा फिजिकली कंसर्न्ड हो जाते हो। ऐसा होता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, उनको ऐसा लगता है मैं बहुत बीमार हूँ, बहुत बीमार हूँ, बहुत बीमार हूँ, तो इनवैलिडिज्म उन लोगों को हो जाता है। तो जो पोएट थे हमारे थे इनफैक्ट थॉमस हुड, उनको भी इनवैलिडिज्म हो गया and he died at a very young age of 45, ठीक है। ये जो पोएम उन्होंने लिखी है यार remember I remember, actually वो अपने पास्ट लाइफ को Remember कर रहे हैं, अपने childhood को Remember कर रहे हैं, ठीक है। आ, ये नोट्स रेडी हैं, आप चाहें तो BACKBENCHERS ACADEMY ऐप में जाके ये नोट्स को आप खरीद सकते हैं, ठीक है। तो देखो मैंने क्लियरली लिख दिया तुम लोग के लिए, I remember I remember जो पोएम है, इसकी जो थीम है ये भी है अराउंड nostalgia. मैं आपको बता रहा था nostalgia की स्पेलिंग जो है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो, ओके। तो it is about nostalgia and the bittersweet longing for the innocence and joy of childhood, ठीक है। तो यहाँ पर जो पोएट है उनको इस बात का बहुत दुख है कि उनका childhood खत्म हो गया, क्योंकि जब वो चाइल्ड थे ना तो उनको वो बहुत खुश थे अपने अपने childhood से, ठीक है।
तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी मैंने आप लोग सबके लिए दिए हुए हैं, जो आपके ये नोट्स आप ले सकते हो, ठीक है। इस पे सारा एक्सप्लेनेशन है जिससे आपको आंसर मिल जाएंगे। तो हम लोग स्ट्रेट अवे पोएम में चलते हैं, ठीक है। आपको आइडिया तो हो गया, जो पोएट है वो बड़े परेशान है अपने अडल्टहुड से, ठीक है। वो बड़े होके खुश नहीं है। तुम लोग सबको लगता है ना कि हम लोग बड़े हो जाएं, पर पोएट जो है वो बड़े होके खुश नहीं है और वो अपने बचपन को, अपने childhood को याद कर रहे हैं, and he is into nostalgia. Okay, तो यहाँ पर बोल रहे हैं I remember, I remember the house where I was born, ठीक है। तो बोल रहे मुझे मेरा घर याद है जहाँ मैं बॉर्न हुआ था, है ना। कितना माने आप लोग सब भी जब बड़े हो जाओगे ना तो आप लोग सबको भी ये सब चीजें याद आएंगी, और शायद मेरी ये पोयम याद आए तो आप लोग बोला सर आप बिल्कुल सही बोले थे, ठीक है। तो यहाँ पोएट बोल रहा है I remember, I remember the house where I was born. Actually इनकी लाइफ में ना ये बहुत ट्रैवल किए हैं, ये एक जगह से दूसरी जगह बहुत गए हैं, तो ये अपने घर को मिस कर रहे हैं। फिर इनको याद आ रहा है घर के पास में एक विंडो थी, ठीक है, the little window where the sun came peeping in at morn, he never came a wink too soon, ठीक है। तो बोल रहे हैं मेरे घर में एक छोटी सी खिड़की थी, there was a small window there, और जो सन है वो सुबह सुबह टाइम पर आ जाता था, लेकिन सन भी ऐसा नहीं था कि आके इसको डिस्टर्ब करता हो, ठीक है। ऐसा लगता था that the sun rays would gradually and gently enter the room, है ना, बहुत प्यार से आस्ते से रूम में आता था, as if playfully peeking in. ऐसा लगता था रूम में सो रहा है, ओहो हेलो आइस पाइस थप्पा, है ना, वो आके उसको छोटा सा हल्का सा छेड़ के जाता था। वैसे भी तुमको पता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ठंड बहुत होती है, तो वहां पर जो सन होता है बहुत welcome होता है ना। सो गर्मी, जैसे हम लोग को विंटर्स में सन बहुत अच्छे लगते हैं, वैसे वहां पर भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उन लोग को सन बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो ऐसा लगता था सन बहुत प्यार से इसके रूम में आता है, ठीक है, ग्रेजुअली उसके रूम में आता है और इसको छेड़ के चला जाता है, इसको एक तो गाल पे पप्पी दे के चला जाता है, ठीक है। He never came a wink too soon. बोला जो सन है वो कभी मुझे जल्दी नहीं आता था, माने जब मेरी नींद खत्म होती थी तभी आता। तो यहाँ पर आ, सन को हार्श ट्रीटमेंट नहीं दिया गया। हम लोग के, हम लोग के यहाँ तो गर्मी में सन आ जाता है, हम लोग गुस्सा हो जाते हैं, अरे यार बंद कर लाइट आ रही है, आज सोने नहीं दे रहा। वहां ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पर वो सन से कंप्लेन नहीं कर रहा, in fact he is enjoying the sun. तो बोलता है he never came a wink too soon, ठीक है, माने सन का जो अपीयरेंस है वो एकदम राइट टाइम में है, neither too early not too late. तो he is happy with the sun, ठीक है। Not brought too long a day, और ऐसा भी नहीं है कि सन जो है वो बहुत ज्यादा लंबा दिन करके जाता है, वो आता है अपने टाइम से, अपने टाइम से चला जाता है। And the poet is very happy with the sun, बचपन में भी, ठीक है, जल्दी नहीं स्कूल नहीं जाना उनको। But now I often wish the night had borne my breath away. देखो यहाँ पे सबसे पहली बार हम लोग को समझ में आ रहा है कि पोएट दुखी है, ठीक है। वो बोल रहे हैं जब रात होती थी ना तो मुझे ऐसा लगता है काश उस किसी एक रात में मैं चला जाता दुनिया से, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट पैराग्राफ में हमको लग रहा है कि पोएट कितना पेन में है, जो रात को अपनी लाइफ गिव अप करने के लिए रेडी है। तो ऐसा क्यों करेगा कोई इंसान, है ना? ऐसा इंसान तभी करेगा जब वो अपने जीवन से बहुत दुखी हो जाएगा। समझ में आ रही है बात को? मुझे नहीं पता आप लोगों को क्लास नाइन में इतनी दुख बड़ी पोएम क्यों पढ़ा रहे हैं, आप लोगों को समझ में भी नहीं आएगी, लेकिन ये पोएम थोड़ी सी इमोशनल है, ठीक है। इसके अंदर बहुत सारा मेलनकली है, ठीक है, बहुत सारा सॉरो है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो स्पीकर मेटामॉर्फिकली, यहाँ पे मेटाफर तुमको मालूम है ना, कंपैरिजन होता है विदाउट यूजिंग एज और लाइक। आप लोग सीख लो, जब हम लोग दो चीज को कंपेयर करते हैं यूजिंग एज और लाइक, तो वो सिमिली होता है, ठीक है। सिमिली का मतलब हो गया, जैसे मैं तुमको एग्जांपल देता हूँ कि एज स्वीट एज शुगर, अगर मैं बोलूँगा एज स्वीट एज शुगर तो वो क्या है, वो सिमिली होता है, ठीक है। लेकिन अगर अ, जैसे मैं बोलूँ तुमको बोलूँ the night is like a visitor, ठीक है, रात एक विजिटर की तरह होती है, मैंने यहाँ पे लाइक लगाया है तो वो एक सिमिली है। और अगर मैं बोलूँगा the night is a visitor, इसमें मैं लाइक नहीं लगाया तो ये मेटाफर है, ये भी कंपैरिजन है, वो भी कंपैरिजन है, ठीक है। तो यहाँ पर speaker metaphorically wishes that he had ceased to exist but their life had come to an end during the night. यहाँ पर वो चाहते हैं कि उनकी, जैसे बोला ना, had borne my breath away, ये मेटाफर है कि मैं शायद जो नाइट है वो जब जाती मेरी साँसें भी ले जाती, ठीक है। तो तुम देखो जब स्टार्टिंग का जब पैराग्राफ आया तो स्टार्टिंग की जो लाइंस थी उसमें पोएट बोल रहे हैं कि मुझे बड़ा अच्छा लगता था, आई एंजॉय द सन, मुझे सन की जो रोशनी थी बहुत अच्छी लगती थी, ऐसा लगता था वो मेरे रूम में आते हैं, मेरे संग खेलना चाहते हैं। पर एंड ऑफ द पैराग्राफ में पूरा उन्होंने जो मूड है पोएम का वो चेंज कर दिया, थोड़ा सिंपैथेटिक आ गया हम लोग को, थोड़ा मेलनकली में हम लोग आ गए ना। The contrast between the joyful reminiscence of childhood and the desire for escape in present highlights a deeper sense of disillusionment or unhappiness. माने पोएट अनहैप्पी है, ठीक है। समझ में आ रहा बात को? ये सारे नोट्स आपको मिल जाएँगे, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। वैसे मैंने इसमें भी लिख दिया, मुझे मान लो तुम लोग स्क्रीनशॉट ले रहे होगे, कोई बात नहीं है। <laughs> लेकिन ये नोट्स के अंदर बहुत सारा लिटरेरी डिवाइसेस, एक्सप्लेनेशंस है, क्वेश्चन एंड आंसर्स है, सब कुछ है। मैंने पूरा कंप्लीट करके दिया है आप लोग को, तो ये BACKBENCHERS ACADEMY के ऐप से आप ले सकते हो, ठीक है। सेकंड पैराग्राफ में ना देखो वो खुशी की बातें कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं मुझे याद है, I remember, I remember the roses. बोल रहा है मेरे घर में बहुत सारे रोजेस थे, रेड कलर के, व्हाइट कलर के, ठीक है, वायलेट्स फ्लावर थे, लिली कप्स थे, those flowers made of light. तो बोल रहे मेरे घर में, मेरे गार्डन में जितने फ्लावर्स थे सब ब्राइट थे, इल्यूमिनेटेड थे, रोशनी ही रोशनी थी, कलर ही कलर था, ठीक है। मेरे जीवन में, मेरे जीवन में भी कलर ही कलर था, मेरे जीवन में बहुत सारी happiness थी, मेरा जीवन फ्लावर की तरह इल्यूमिनेटेड था। Like the lilacs where the robins built and where my brother set the laburnum on his birthday, ठीक है। बोल रहा है और वहाँ पर जहाँ पे लाइलैक्स थी, जहाँ पे रॉबिन ने अपना घर बनाया था, रॉबिन माने अपनी बर्ड है, उन्होंने नेस्ट बनाया था, वही मेरे भाई ने भी एक ट्री लगाया था, laburnum tree on his birthday, ठीक है। laburnum, laburnum एक ट्री होता है, येलो रंग के फ्लावर्स होते हैं, बहुत सुंदर होते हैं, लेकिन उसका सीड बहुत पॉइजनस होता है, ठीक है, व्हाटएवर। उसके भाई ने एक ट्री लगाया था, ठीक है, और बोल रहा है वो ट्री आज तक जिंदा है, ठीक है। देखो फिर सेकंड के लास्ट में ना ये कहीं ना कहीं डेथ की बात करते हैं, यहाँ पर ये कंपेयर कर रहे हैं कि वो जो ट्री है ना वो आज भी जिंदा है, लेकिन मैं जिंदा रहूँगा कि नहीं रहूँगा, I will be alive और not, that is questionable, ठीक है, I don't know, ठीक है। तो यहाँ पर फिर दिख रहा है कि वो कितने तकलीफ में है और वो कंपेयर कर रहे हैं कि वो लाइफ कितनी अच्छी थी, फुल ऑफ इल्यूमिनेशन थी, प्यारे प्यारे फ्लावर थे, वो जो ट्री मेरे भाई ने लगाया है वो जिएगा, हो सकता है सौ साल जिए, हो सकता है हजार साल जिए, लेकिन मैं जीऊँगा कि नहीं जीऊँगा मुझे पता नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रेजेंस ऑफ रॉबिन है, ठीक है, एंड जो, अ, फ्लावर्स है, इसको आप लोग देख लो यहाँ पर, it symbolises life, ठीक है। यहाँ पे लाइफ की बात हो रही है, ग्रोथ की बात हो रही है, वाइटैलिटी की बात हो रही है of the natural world. The fact that the tree is still living emphasizes the enduring nature of memories associated with it. बोला वो जो ट्री है वो आज भी मेमोरीज को याद करवाता है, ठीक है। वहाँ पे जो ट्री लगाया था वो मेरी मेमोरीज है, अगर मैं जाऊँगा तो वो मेमोरी मुझे आज भी वहाँ पर मिलेगी, ठीक है। तो this line underscore the importance of personal connection, ये बताता है कैसे मैं अपने घर के संग कनेक्टेड था। आज भी मेरी जिंदगी बोलते हैं ना, मेरा कुछ, मेरा कुछ हिस्सा आज भी मेरे घर पर रह गया है, ठीक है। थर्ड पैराग्राफ में आ जाते हैं। और I remember, I remember where I was used to swing and thought that the air must rush as fresh to swallow on the wing, ठीक है। तो बोल रहा है याद है तुम लोग के घर में भी झूले लगते हैं, अभी सावन आने वाला है, है ना, तो झूले लगेंगे घर में हम लोग के, ठीक है। तो बोल रहा है मुझे याद है वो जगह जहाँ पर मैं स्विंग करता था, ठीक है, मैं झूले में स्विंग करता था, और जब मैं स्विंग करता था ना, वो जो फ्रेश एयर है वो मेरी आँखों को टकराती थी, ठीक है, और मुझे ऐसा लगता था to swallow on the wing. यहाँ पे देखो, अ, थोड़ा सा अगेन मेटाफर है, स्वॉलो जो है वो एक बर्ड को भी बोलते हैं, ठीक है। एक स्वॉलोज एक बर्ड होती है जो कि सिंबलाइज करता है good luck, safe travel, happiness and positivity, ठीक है। तो बोल रहा है the speaker recalls a time when they used to swing and believe that the air around them must be as fresh and invigorating as the air that rushes past swallows as they fly. तो बोल रहा है उनकी हवा उतनी ही फ्रेश होगी, जो जब वो स्विंग करते थे ना तो वो अपने आप को बर्ड समझते थे, उनको भी लगता था मैं खुले आसमान में फ्रेश एयर में स्विंग कर रहा हूँ। जैसे स्वॉलोज जब उड़ती थी आकाश में, देखो जब बर्ड्स आकाश में उड़ती है उनके भी विंग्स के नीचे फ्रेश एयर होती है, ठीक है। तो बोलता है जैसे एक स्वॉलो को फ्रेश एयर आती होगी वैसा ही फ्रेश एयर मुझे भी बिलीव, माने वो अपने आप को बर्ड से कंपेयर कर रहा है कि मैं भी बर्ड की तरह खुले आसमान में उड़ता था जब मैं स्विंग करता था, ठीक है।
देखो ये ना बहुत ही दुख भरी यहाँ पर एंडिंग है, ठीक है। बोला है my spirit flew in feathers then, उस टाइम मेरा जो स्पिरिट था ना, मेरा जो बचपना था वो फेदर्स पे था। माने जैसे तुम लोग अभी एकदम हो ना, जा रहे हो बाहर, फुटबॉल खेल रहे हो, उड़ रहे हो, मजाक कर रहे हो, कोई चिंता नहीं है, कोई प्रेशर नहीं है, लाइफ तुम लोग का बहुत फ्री है अभी। खाली एग्जाम का टेंशन है थोड़ा बहुत, वो भी MAYANK SIR दूर कर दे रहे हैं अभी, है कि नहीं। लेकिन बोल रहा तुम लोग की जो स्पिरिट्स है ना, तुम लोग अभी उड़ते हो, तुम लोग अभी आसमान में उड़ना चाहते हो, ठीक है। तो बोल रहा वैसे ही जब मैं छोटा था तो मेरा जो स्पिरिट्स था वो फेदर्स पे था, वो उड़ता था। मेरे बचपन में मेरे जो मन था, मेरा होप था, मेरा डिजायर था, वो हमेशा उड़ता रहता था। But it is so heavy now, लेकिन अब जब मैं बड़ा हो गया हूँ वो सारा डिजायर मेरा खत्म हो गया है। देखो he is actually, I think he has failed in his life miserably, है ना। उनकी लाइफ में वो सब नहीं हो रहा है जो वो करना चाहते थे, ठीक है। हो सकता है वो अपनी लाइफ में थोड़ा आजाद रहना चाहते हो, अपनी लाइफ में थोड़ा एंजॉय करना चाहते हो, फ्री रहना चाहते हो, प्रेशर लेना नहीं चाहते, पर उनकी लाइफ में बहुत प्रेशर है। इसी के लिए बोल रहे हैं अब मेरे जो विंग्स हैं, जो बचपन में मुझे ऐसा लगता था कि मेरी स्पिरिट्स जो है वो बहुत लाइट हार्टेड थी, अब वो बहुत प्रेशर में है, ठीक है, बहुत बर्डेंड है मेरी स्पिरिट्स। बोल रहा है and summer pools could hardly cool the fever on my brow, ठीक है। और पहले बताते थे कि जब हम लोग को गर्मी लगती थी, ठीक है, जब हम लोग बहुत थक जाते थे, हम लोग को गर्मी लगती थी, हाँ, we were very tired, exhausted and feeling heated up, तो हम लोग पूल में कूद जाते थे, ठीक है, स्विमिंग पूल में कूद गए, माने वहां पे जो छोटे छोटे तालाब होते ना, पॉन्ड्स होते, वहां पर जाके हम लोग कूद जाते थे और एंजॉय करते थे, और हम लोग की सारी गर्मी, थकान, टायर्डनेस, माने जितना भी जो वार्मनेस, सब हमारा दूर हो जाता था। लेकिन अब अगर मैं स्विमिंग पूल में कूद भी जाऊंगा, the fever on my brow, the fever on my brow का मतलब मेरे माथे के ऊपर जो टेंशन हैं वो अब दूर नहीं होंगे, है ना। The fever on the brow actually conveys a sense of intense heat or emotional turmoil experienced by the speaker during their childhood. ठीक है। The mention of uh, summer pool suggests the speaker sought relief from the heat by immersing themselves in water. However, the phrase could hardly cool implies that even the cooling effect of the water was not enough to elevate the fever on the speaker's brow. This fever represents a metamorphical state of heightened emotions, restlessness और inner turmoil. जब लोग बड़े हो जाते हैं, पापा मम्मी लोग को देखो, जब उनको इतना प्रेशर रहता है, तो अगर वो लोग को तुम शावर में भी भेज दो या बारिश में भी भिगा दो, उनका टेंशन खत्म नहीं होता है। उनके दिमाग के अंदर में जो अभी जो प्रेशर्स हैं, ठीक है, जो रेस्टलेसनेस है, जो टर्मोइल है, है ना, जो उनके दुख है उनके दिमाग में, जो प्रेशर्स है उनके ऊपर में, वो आप कोई भी स्विमिंग पूल या कोई भी शावर या कोई भी पॉन्ड वो हटा नहीं सकता। तो लाइकवाइज जो जो राइटर है वो बोल रहे हैं कि बचपन में तो बड़ा इजी था यार, जब भी थक जाते थे, पसीना आता था, गर्मी होते थे, कूद गए स्विमिंग पूल में। पर अब अगर स्विमिंग पूल में कूद भी जाएंगे तो वो प्रेशर, वो टेंशन, वो क्या नाम है हमारा, आ, क्या नाम है, आ, जो हम लोग को टायर्डनेस है, वो कभी भी अब नहीं जाएगा। अंडरस्टूड?
तो बड़ा तकलीफ है बेचारे पोएट को। मुझे नहीं पता तुम लोग को ये पोएम क्यों दे दिया, तुम लोग तो अभी खुश रहने वाले लोग हो, तुम लोग को इतना दुखी क्यों दे दिया। चलो लास्ट एंड फाइनल पैराग्राफ हम लोग अब कर लेते हैं। बोला I remember, I remember the fir trees dark and high. तो बोला मुझे वो पेड़ याद है, लंबे लंबे पेड़ होते थे ना, फर के जो पेड़ होते थे ना बहुत लंबे होते, गगनचुंबी, ठीक है, एकदम टावरिंग होते थे, ऐसा लगता था स्काई को पियर्स कर देगा, टावरिंग हाइट होती थी, ऊँचे ऊँचे पेड़, ठीक है। तो बोल रहा है मुझे वो ऊँचे ऊँचे पेड़ याद है, ठीक है। I used to think the slender tops were close to against the sky. तो बोलते थे जब छोटे बच्चे होते थे ना और वैसे खड़े होके ऊपर ट्री को देखते थे, उनको ऐसा लगता था ट्री का टॉप जो है वो जाके हेवन को टच करता है और भगवान के पास चला जाता है, ठीक है। तो ट्री के अंदर में उनको ऐसा लगता था, एक नेचुरल उनके अंदर एक चीज आती थी कि वो गॉड के पास में है। So they believe the God, they believe the nature, they believe in everything. उनको ऐसा लगता था ऊपर जाएँगे तो भगवान मिलेंगे, ठीक है। तो वो very close against the sky. तो बोल रहा है it was a childish, childish ignorance, ठीक है। तो बोल रहा हाँ हाँ मुझे पता है कि बचपन में हम थोड़े से नादान होते हैं। तो ये जो बिलीफ है ना कि हम भगवान के पास जा सकते हैं या भगवान के करीब जा सकते हैं, ये बचपन में होता है, लेकिन अब मुझे समझ में आया कि ये सब बात झूठी है, ठीक है। तो बोल रहा है लेकिन जब मुझे ये पता चला ना कि now it's little joy to know I am farther off from heaven, बोल रहा है लेकिन अब बड़े होके जब हमको समझ में आ रहा है ना कि मैं भगवान के पास नहीं हूँ, भगवान से बहुत दूर हूँ, ऊपर भगवान नहीं है, तो ये न्यूज अच्छी न्यूज नहीं है, ये बैड न्यूज है। जब बचपन थे, बचपन में थे, छोटे थे, चाइल्डहुड में थे, और when we used to believe that there is God for us, वो अच्छा था, कभी कम से कम हम झूठे ही सही, माने झूठ मूठ का ही, पर हम भगवान के करीब थे। पर अब हम भगवान से बहुत दूर हो चुके हैं, we are further from the heaven. तो यहाँ पे लग रहा है ऐसे then when I was a boy. तो अगेन देखो यहाँ पर लग रहा है कि जो पोएट है उसने सारा होप अपना खो दिया है, लॉस्ट ऑल हिज होप, ठीक है। तो बोल रहा है the term heaven in this context is likely a metaphor for the state of purity, joy और sense of being connected to something greater than oneself, ठीक है। ठीक है, तो उनका ऐसा लगता था, देखो उस टाइम जो मम्मी पापा होते थे ना वो भी भगवान जैसे ही होते थे, ऐसा लगता था कोई भी प्रॉब्लम होगी पापा है मम्मी है भगवान है देख लेगा। लेकिन जब बड़े होते हैं ना तो रियलाइज होता है, बहुत टाइम तो ऐसा होता है कि मम्मी पापा भी नहीं होते जीवन में, सारे प्रॉब्लम्स खुद को ही हैंडल करने पड़ते हैं। और मंदिर में जाके भी कुछ नहीं होता कभी कभी ना, टेंपल में जाके, मॉस्क में जाके, चर्च में जाके भी परेशानी सॉल्व नहीं होती है। क्यों? क्योंकि अब तो आपको खुद टैकल करना है सारी चीजें ना। तो कभी-कभी आप डिसअपॉइंटेड हो जाते हो। तो लगता था यार बचपन में लगता था ना मम्मी है पापा है भगवान है, ठीक है, तो अच्छा था। अब जब ये रियलाइज होता है कि अब कोई नहीं है तो ये अच्छी बात नहीं है, हम अब इन लोग से बहुत दूर चले गए हैं और ये बहुत ही सैडेंट स्टेट ऑफ अफेयर है। समझ में आ रहा है बात को?
ठीक है, ऐसा लगता है ना पोएट को ऐसा लग रहा है he has become distance from the state of innocence, happiness और सेंस ऑफ स्पिरिचुअल और इमोशनल फुलफिलमेंट। समझ में आ रहा बात को? तो वो बोल रहे हैं वो बचपन, उनको ऐसा लग रहा है बचपन कितना अच्छा था यार, और बचपन बहुत अच्छा होता है, बिलीव मी, बचपन बहुत अच्छा होता है, कोई टेंशन नहीं, कोई फिक्र नहीं, ठीक है। हाँ खाली एग्जाम देना पड़ता है, लेकिन जैसे मैंने पहले बोला इट्स ओके, एग्जाम कोई बहुत बड़ा टेंशन है नहीं, ठीक है। So this is the poem I remember I remember. इसके सारे क्वेश्चन आंसर्स, लिटरेरी डिवाइसेस सारे मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। क्वेश्चन आंसर्स इसके अभी कंप्लीट शायद नहीं हुए पूरे, मैं इसके ऊपर एक बार और काम करूंगा अभी, ठीक है। लेकिन फिर भी बहुत सारे नोट्स कंप्लीट है, थोड़ा सा काम और बाकी है नोट्स में, ये मैं कल तक इसको अपडेट करके आप लोग को BACKBENCHERS ACADEMY के ऐप में डाल दूंगा, तो वहां से आप इसको ले लेना। Okay, so this is the poem, I hope you like the poem. वैसे I am very disappointed with the board कि आप लोगों को क्लास नाइन में ये पोएम नहीं देना चाहिए था ना, आप लोग बच्चे लोग, आप लोग ये सब क्या समझाना। खैर anyways, thank you for watching, keep, uh, keep watching, keep loving, keep subscribing and keep sharing also. अपने फ्रेंड लोग के संग भी शेयर करो जिससे वो लोग भी पढ़े और सब लोग आगे बढ़े। चलो सब्सक्राइब कर लेना भाई, हाँ चलो बाय।